आग जलाने के लिए फ्यूल, हीट और oxygen की ज़रूरत होती है। तो क्या माचिस की एक छोटी सी तीली यानी match stick को जलाने के लिए भी फ्यूल, हीट और oxygen रिक्वायर्ड होता है? अगर हाँ तो फिर ये कैसे मुमकिन है? चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ, जो है how does the match light up and what kind of changes did the match undergo. Match burning mechanism को अंडरस्टैंड करने के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले हम जानें कि हमारे पास वो कौन से कंपोनेंट्स हैं या इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि match stick या match box की कंपोजिशन में यूज़ होते हैं। सो, अगर बात की जाए match stick की तो फर्स्ट कंपोनेंट हमारे पास जो match stick में यूज़ किया जाता है that is antimony trisulphide. Antimony trisulphide को हमारे पास मैच के हेड में यूज़ किया जाता है एज अ फ्यूल के तौर पर। इसके साथ हमारे पास potassium chlorate को यूज़ किया जाता है जो कि एज एन oxidizer यूज़ किया जाता है और ये हमारे पास फ्यूल को बर्न करने में हेल्प करता है। कौन से फ्यूल को बर्न करने में हेल्प करता है? Antimony trisulfide को, जो कि हमने एज अ फ्यूल ऐड किया। सो ये सेकेंड इंग्रेडिएंट है हमारे पास जो है potassium chlorate. थर्ड इंग्रेडिएंट जो कि ऑप्शनल है वो है हमारे पास white phosphorus. White phosphorus जो है Extremely volatile होता है, बहुत इजीली oxygen के साथ रिएक्शन करता है और साथ ही बर्निंग के मैकेनिज्म को स्पीड अप करता है। अगर बात की जाए White phosphorous की तो आजकल हमारे पास match stick में White phosphorous को यूज़ नहीं किया जाता क्योंकि ये Extremely डेंजरस है, बहुत आसानी से ये जो होता है फायर को कैच कर लेता है और यही वजह है कि हमारे पास जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ में वर्कर्स होते हैं उसके लिए भी और साथ ही यूज़र्स के लिए भी ये काफ़ी डेंजरस है। इस वजह से White phosphorous को मोस्टली अवॉइड किया जाता है कंपोजिशन ऑफ match stick में। ठीक है, फोर्थ इंग्रेडिएंट जो हमारे पास यूज़ होता है वो है ग्लू। ग्लू को यूज़ किया जाता है ताकि तमाम जो इंग्रेडिएंट्स हैं या कंपोनेंट्स हैं जो कि antimony trisulphide, potassium chlorate, white phosphorus, इन सब को आपस में कंबाइन करने के लिए ग्लू को यूज़ किया जाता है। और ये इंग्रेडिएंट्स जो हैं हमारे पास मैच के हेड में यूज़ किए जाते हैं। अब जो हमारे पास इसके साथ अगर बात की जाए हमारे पास जो फिफ्थ इंग्रेडिएंट है that is wood और पैराफिन। वुड और पैराफिन जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो माचिस की तीली होती है या तो वो एक सुटेबल वुडन मटेरियल से बनाई जाती है या फिर पैराफिन को यूज़ किया जाता है। साथ ही कभी कभार डाई भी यूज़ किया जाता है, मीन्स के कलर को ऐड किया जाता है ताकि इसकी लुक को बेहतर बनाया जा सके।
ठीक है, तो ये वो तमाम इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि हमारे पास match stick में यूज़ किए जाते हैं। हमने बात की कि Antimony trisulfide जो है उसको यूज़ किया जाता है एज अ फ्यूल के तौर पर, फॉस potassium chlorate को यूज़ किया जाता है ताकि वो बर्निंग की इस प्रोसेस को स्पीड अप कर ले, ठीक है, ग्लू को कंबाइन करने के लिए, बाइंडिंग के लिए यूज़ किया जाता है, और वुडन मटीरियल या कि हमारे पास पैराफिन को यूज़ किया जाता है स्टिक के तौर पर। अगर बात की जाए match box की, तो match box की कंपोजिशन में हमारे पास जो है इसकी जो साइड होती है जिस पे हमारे पास हम क्या करते हैं, रब करते हैं या स्ट्राइक करते हैं इस मैच को, उसमें जो मटेरियल यूज़ होता है वो फर्स्ट इंग्रेडिएंट या मटेरियल जो है हमारे पास वो है powdered glass. Powdered glass को यूज़ किया जाता है ताकि वो friction प्रोड्यूस करे, ठीक है। सेकंड जो है हमारे पास वो है रेड phosphorous. रेड phosphorous को यूज़ किया जाता है ignition के तौर पर, ठीक है, ताकि वो हेल्प आउट करे इजीली बर्न करने में। अब चलिए जानते हैं कि इसका फुल मैकेनिज्म क्या है, किस तरीके से हमारे पास match stick और match box जो है वर्क करता है। जब हम इस match stick को स्ट्राइक करते हैं या रब करते हैं match box पे, तो उस मैकेनिज्म को डिस्कस करते हैं। जैसे ही हम match stick को match box की सरफेस पे स्ट्राइक करते हैं, एज अ रिजल्ट हमारे पास friction प्रोड्यूस होती है। अब ये friction क्यों प्रोड्यूस होती है? जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि match box की सरफेस पे मौजूद जो powdered glass होता है वो friction प्रोड्यूस करता है, ठीक है। यही वजह है कि जैसे ही हमने माचिस की तीली को स्ट्राइक किया match box की सरफेस पे, तो जो match box की सरफेस पे मौजूद powdered glass था उसकी वजह से friction प्रोड्यूस हुई। अब ये friction जब कभी प्रोड्यूस होती है तो इसके रिजल्ट में डेफिनेटली हीट भी प्रोड्यूस होती है। अब इस हीट ने क्या किया कि हमारे पास match box की सरफेस पे मौजूद जो सेकंड मटेरियल है that is red phosphorus, इसको White phosphorous में कन्वर्ट कर दिया। अब इस White phosphorous ने क्या किया, White phosphorous ने हमारे पास जो माचिस की तीली यानी मैच के हेड पर मौजूद हमारे पास potassium chlorate है इसके साथ रिएक्शन कर लिया और एज अ रिजल्ट हमारे पास क्या हो गया, हीट इवॉल्व हुई और साथ ही oxygen प्रोड्यूस हुई, जिसके रिजल्ट में जैसे ही हमारे पास हीट इवॉल्व होगी मीन्स के हमारे पास टेम्परेचर इंक्रीज होगा। इसके रिजल्ट में क्या होगा, हमारे पास जो मैच के हेड पर मौजूद Antimony trisulfide जिसको एज अ फ्यूल यूज़ किया जाता है वो क्या कर लेगा, फायर को कैच कर लेगा और इसके रिजल्ट में हमारे पास match stick का combustion का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और match stick लाइट अप हो जाएगी। सो, इस तरीके से हमने जाना कि हमारे पास match stick किस तरीके से इजीली लाइट अप होती है। अगेन रिपीट करती हूँ कि हमारे पास जैसे कि हमने डिस्कस किया कि match stick की सरफेस पे टू मटेरियल्स यूज़ होते हैं, फर्स्ट है powdered glass एंड सेकेंड है रेड phosphorous.
जैसे ही माचिस की तीली को match box की सरफेस पे स्ट्राइक किया जाता है, एज अ रिजल्ट हमारे पास friction प्रोड्यूस होती है, क्योंकि हमारे पास match box की सरफेस पे powdered glass मौजूद है जो कि friction प्रोड्यूस करता है। इस friction के रिजल्ट में हीट प्रोड्यूस होती है जो कि match box की सरफेस पे मौजूद रेड phosphorous को कन्वर्ट करता है white phosphorous में। और जैसे कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि white phosphorous जो होता है ज़्यादा ईजिली जो है वो क्या करता है, फायर को कैच कर लेता है, ज़्यादा डेंजरस है, मीन्स ignition के प्रोसेस को स्पीड अप कर लेता है। यही वजह है कि ये जो मैच के हेड पर मौजूद, यानी कि माचिस की तीली के जो हेड है इस पर मौजूद potassium chlorate के साथ इजीली रिएक्शन कर लेता है और साथ ही हीट इवॉल्व करता है और oxygen प्रोड्यूस करता है। जैसे ही हीट इवॉल्व करता है मीन्स टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है, जिसके रिजल्ट में हमारे पास माचिस की तीली के इस हेड पर मौजूद antimony trisulfide जो होता है वो क्या कर लेता है, वो combustion का प्रोसेस स्टार्ट कर लेता है और जिसके रिजल्ट में हमारे पास जो है combustion स्टार्ट होने के रिजल्ट में क्या हो जाता है कि हमारे पास ईजिली मैच जो है वो लाइट अप हो जाती है।